हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज बात करते हैं कि क्या प्रेगनेंसी में गर्भवती महिला व्रत रख सकती हैं। बहुत सी महिलाओं के दिमाग में ये सवाल चलते हैं कि व्रत रखने से उनके और उनके शिशु पर कोई प्रभाव तो नहीं पड़ेगा। तो चलिए आज जानते हैं इसके बारे में कि प्रेगनेंसी में व्रत करना चाहिए कि नहीं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ये बिल्कुल भी फ्री है। तो अब जानते हैं कि प्रेगनेंसी में व्रत करना चाहिए कि नहीं, अगर करना भी चाहिए तो कैसे करें और क्या-क्या सावधानियाँ रखें। अगर आप गर्भवती हैं तो बेहतर होगा कि आप व्रत न रखें, लेकिन फिर भी आप व्रत रखना चाहती हैं तो अपनी सेहत को ध्यान में रखते हुए व्रत रखें। भारत में कई तरह के पर्व त्यौहार होते हैं। इन त्योहारों को मनाने के लिए लोग उपवास करते हैं। हिंदू धर्म के हिसाब से हमारे देश में पूजा पाठ का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। यहाँ पर बिना पूजा पाठ किए महिलाएँ अन्न भी ग्रहण नहीं करती। पूजा पाठ हमारे हिंदू धर्म का एक हिस्सा है जो कि हमारे दिनचर्या का एक अभिन्न अंग है। गर्भावस्था के दौरान व्रत एक दिन का हो या नौ दिन का, ये गर्भवती महिला के लिए काफ़ी कष्टदायी होता है। इसलिए गर्भावस्था के दौरान यदि आप व्रत रखती हैं तो ख्याल रखें कि आप ऐसे आहार का सेवन करें जो आपके शिशु को पोषण प्रदान करें। अब जानते हैं कि गर्भावस्था के दौरान व्रत रखना सुरक्षित है कि नहीं। तो गर्भावस्था के दौरान व्रत रखने का सुरक्षा का प्रमाण नहीं दिया जा सकता है। एक तरफ सदियों से महिलाएँ अपनी स्वास्थ्य गर्भावस्था के साथ व्रत को पूरा करती आ रही हैं और दूसरी तरफ शोध के मुताबिक व्रत करना गर्भवती महिला के लिए चिंता की बात बताई गई है। इसमें हुई रिसर्च व शोधों के अनुसार गर्भावस्था की पहली तिमाही में व्रत रखने से प्रसव के समय शिशु का वजन और लंबाई सामान्य रूप से कम और शिशु दुबला भी हो सकता है, लेकिन ये न्यूनतम अंतर देखे गए हैं। लेकिन फिर भी गर्भवती महिलाओं को व्रत रखने से पूर्व डॉक्टर की सलाह लेना बेहद ज़रूरी है। गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में शिशु का विकास तेजी से होता है, इसलिए इस दौरान गर्भवती महिला को नियमित रूप से अधिक पौष्टिक आहार की आवश्यकता होती है। कुछ अध्ययनों की माने तो इस दौरान व्रत रखने से शिशु के विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। इसलिए यदि आप अपनी गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में व्रत रखती हैं तो इसे सुरक्षित रखने के लिए सुनिश्चित करें कि आप स्वास्थ्य की नियमित व पूर्ण जांच और सही देखभाल करती हैं। व्रत रखने से पहले डॉक्टर द्वारा जान लें कि आपके लिए व्रत रखना सुरक्षित है या नहीं। डॉक्टर आपकी गर्भावस्था की समस्याओं की जांच करके आपको उचित सलाह देंगे। अब जानते हैं कि व्रत रखने से गर्भावस्था में क्या प्रभाव पड़ता है। गर्भावस्था के दौरान व्रत रखने के अनेक प्रभाव पड़ते हैं। कुछ प्रभाव थोड़े समय के लिए पड़ते हैं और सही हो जाते हैं और कुछ प्रभाव ऐसे हो जिन्हें सही होने में लंबा समय लगता है। जैसे गर्भावस्था में व्रत रखने के प्रभाव को जानते हैं।
जैसे कि जन्म के समय शिशु का वजन कम हो सकता है, माँ को दस्त, उल्टी और चक्कर आ सकते हैं, मधुमेह का सामना करना पड़ सकता है, सिजेरियन डिलीवरी की आशंका बढ़ जाती है, भ्रूण की सांस लेने की गति कम हो सकती है, लेबर पेन बढ़ सकता है, नवजात को आईसीयू में भी भर्ती कराने की नौबत आ सकती है। पर आपको व्रत रखना ज़्यादा आवश्यक है। अगर आप व्रत छोड़ नहीं सकती तो आपको पहले से ही कुछ तैयारियाँ कर लेना चाहिए। डॉक्टर से जांच करवा कर सुनिश्चित करें कि आपको कोई स्वास्थ्य समस्या तो नहीं है, ताकि गर्भावस्था में उपवास रखने के दौरान आपको परेशानी ना हो। धूम्रपान और अल्कोहल से दूर रहें। व्रत रखने से पहले पर्याप्त पानी पिएं ताकि शरीर में पानी की कमी न हो। प्रत्येक समय अंतराल पर फलों का सेवन करें। मसालेदार खाद्य सामग्री से दूर रहें। उपवास से पहले अच्छी नींद लें और व्रत रखने वाले दिन भी आप कुछ बातों का ध्यान रख सकती हैं। डॉक्टर की सलाह पर बताए गए निर्देशों का पालन करें। अगर आपके घर में फल और इनके जूस का सेवन करने की अनुमति दी जाती है तो आप इनका सेवन कर सकती हैं। अगर आप उपवास के दौरान पानी का सेवन कर सकती हैं तो आप पानी ज़रूर पिएं। आपके यहाँ अगर कुछ खाद्य पदार्थों को खाने की सलाह दी जाती है तो उनका सेवन करें। लंबी दूरी तक न टहलें। उपवास करते समय स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी समझ में आए तो डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। तो चलिए जानते हैं कि हमें उपवास कब बंद कर देना चाहिए। तो गर्भावस्था के दौरान निम्न स्थितियों में उपवास बंद कर देना चाहिए, जैसे कि आपको सिर में दर्द हो या चक्कर आ रहा हो, उल्टियाँ या डायरिया जैसी समस्या होने पर, पेट में बच्चे की हलचल में कमी महसूस होने पर, यूरिन के रंग में अचानक बदलाव या जलन होने पर, बहुत थकान महसूस होने पर, कब्ज की स्थिति होने पर। बताए गए इन लक्षणों के अलावा अगर आपको कोई और भी स्वास्थ्य समस्या हो रही है तो आपको तुरंत अपना उपवास वहीं पे रोक देना चाहिए। चलिए जानते हैं कि अगर आप अपना उपवास खोलना या तोड़ना चाहती हैं तो अपने उपवास को कैसे खोलें। अब मैं आपको ऐसे तरीके बताने जा रही हूँ जो गर्भवती महिला के लिए लाभदायक साबित हो सकते हैं। फिर भी बेहतर होगा कि इस संबंध में एक बार डॉक्टर व आहार विशेषज्ञ की सलाह ज़रूर लें। उपवास खोलने के लिए सबसे पहले आपको केवल हल्के लिक्विड वाली चीज़ को पीना चाहिए। जल्दबाजी में एक साथ ज़्यादा मात्रा में खाने पीने के बारे में न सोचें। फाइबर युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन करें और थोड़ा-थोड़ा खाएं। चीनी, चाय व कोल्ड ड्रिंक आदि के जरिए आप अपना उपवास न तोड़ें। वसा युक्त आहार से बचें, जैसे कि अत्यधिक खाद्य पदार्थों का सेवन करने से बचें, जैसे रिफाइन का तेल, आलू, छोले, इन सब चीज़ों को न खाएं।
तो आज का वीडियो आपको समझ में आ ही गया होगा। आज का वीडियो बनाने का बस यही उद्देश्य था कि अगर आप गर्भवती हैं तो आप अपना पूरा ख्याल रखें और आप चाहें तो इस बार भगवान से क्षमा मांगकर व्रत न रखें। यह आपकी और आपके बच्चे के सेहत के लिए फ़ायदेमंद होगा और आप डॉक्टर के किसी भी सलाह को नज़रअंदाज न करें और नियमित रूप से सलाह लेती रहें। आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको थोड़ा भी पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।